Joining words, worksheet number 99. Use of and, or, but, because. Read the following passage, underline and, or, but and write. नीचे लिखे पैसेज को पढ़कर एंड और बट को रेखांकित करें और लिखें। It is Monday morning. I am going to market to buy some fruits and vegetables. आज सोमवार सुबह है और मैं बाजार जा रहा हूँ कुछ फल और सब्जियाँ खरीदने। तो एंड आ गया ना बच्चों यहाँ पर, तो हमें अंडरलाइन करना है किस पर, एंड और या बट पर। There is no traffic on road because today is a holiday. Road पर ट्रैफिक नहीं है, भीड़ भाड़ नहीं है क्योंकि आज छुट्टी का दिन है। Most of the people are going towards the park. ज़्यादातर लोग बगीचे पार्क की ओर जा रहे हैं। There are benches in the park. Park में बहुत सारी बेंच हैं। Anyone can sit on them और द ग्रीन ग्रास इनसाइड। हर कोई वहाँ पर बैठ सकता है या बाजू में हरी घास में बैठ सकता है। तो यहाँ पर और के नीचे हमें अंडरलाइन करना है बच्चों। फिर आगे बढ़ते हैं। I want to play in the park but I have to buy things for my lunch. मैं पार्क में खेलना चाहता हूँ परंतु मैं अपने लंच के लिए कुछ चीज़ें खरीदने आया हूँ। तो बट के नीचे यहाँ अंडरलाइन कर देंगे बच्चों। तो हमें तीनों शब्द मिल चुके, एंड, और, but. The underlined words are called conjunctions, joining words. रेखांकित शब्दों को हम संयोजक अर्थात जोड़ने वाले शब्द कहते हैं, जो दो उपवाक्यों को जोड़ते हैं। Underline the joining words in the sentence given below. निम्न वाक्यों में कंजक्शंस को उदाहरण के अनुसार रेखांकित करना है।
The lion dash and the mouse are friends. तो यहाँ पर क्या है? एंड है। तो एंड यहाँ पर जोड़ रहा है किस किस को? लायन और माउस को। The lion and the mouse are friends. शेर और चूहा दोस्त हैं। I like reading and writing in the class. Reading और राइटिंग को एंड कंजक्शन जोड़ रहा है। अगला है Sameer was happy because he came first in class. तो यहाँ पर समीर वाज हैप्पी को he came first in class से जोड़ रहा है because. Because means क्योंकि। Should I go by bus और ट्रेन? मुझे बस से जाना चाहिए या ट्रेन से? तो दोनों को जोड़ रहा है और कंजक्शन, तो यहाँ और के नीचे अंडरलाइन कर देंगे। You can go for a dance class और प्ले विथ अस। या तो तुम डांस क्लास जा सकते हो या हमारे साथ खेल सकते हो। तो और का प्रयोग यहाँ हुआ है कंजक्शन के रूप में। आगे है बच्चों, a lion has a long tail and sharp teeth. एक शेर के लंबी पूंछ और पैने दांत होते हैं। तो यहाँ पर एंड का प्रयोग हुआ है कंजक्शन के रूप में। धन्यवाद।